स्वागत है आप सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज के ये वीडियो सभी anganbadi बहनों के लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। आज मैं आपको तीन लेटर दिखाने वाला हूं, जैसे कि तीन लेटर में आपको पोषाहार से संबंधित जो जानकारी है वो आपको स्टेप बाय स्टेप क्लियर करके समझाने वाला हूं कि दिसंबर महीने का जो पोषाहार वितरण है वो कैसे होगा। साथ ही साथ जो तीन वर्ष से छः वर्ष के बच्चे हैं उनका ओ टी पी जनरेट नहीं किया जाएगा, उसके लिए भी विभाग ने लेटर जारी किया है। साथ ही साथ टी एच आर में बदलाव किया जा रहा है, उसकी भी बैठक होगी। तो आपको मैं तीनों लेटर दिखाऊंगा, तीनों लेटर में समझाऊंगा कि कैसे टी एच आर में बदलाव किया जा रहा है और इस महीने जो दिसंबर महीने में टी एच आर वितरण करना है वो ओ टी पी के माध्यम से ही करना है। तो वीडियो आप सभी anganbadi बहनों के लिए काफ़ी यूजफुल है, वीडियो को आप लोग कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। यहाँ पर देख सकते हैं पहला लेटर है जो कि यहाँ पे icds विभाग की तरफ से भेजा गया है सोलह बारह दो हज़ार इक्कीस को। यहाँ पे देख सकते हैं निदेशक icds, सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को ये लेटर भेजा गया है। पहला लेटर जो देख रहे हैं यहाँ पे, anganbadi केंद्रों पर माह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का टेक होम राशन पोषाहार का प्राप्ति हेतु टोकन प्रणाली के माध्यम से करने के संबंध में, यानी कि आपको इस माह भी टोकन प्रणाली के माध्यम से पोषाहार वितरण करना है। टोकन प्रणाली सत्यापन करने के बाद पोषाहार वितरण करना है। यहाँ पे देख सकते हैं महाशय, उपर्युक्त विषय के संबंध में कहना है कि राज्य के सभी anganbadi केंद्रों पर पोषाहार टोकन प्रणाली के माध्यम से वितरण किया जा रहा है। anganbadi केंद्रों पर माह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का टेक होम राशन पोषाहार प्राप्ति हेतु टोकन प्रणाली के माध्यम से पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस से इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक तीन से छः वर्ष स्कूल पूर्व शिक्षा प्राप्त कर रहे लाभुकों को छोड़कर पोषाहार वितरण किया जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ मेंशन किया गया है कि तीन से छः वर्ष के जो स्कूल पूर्व बच्चे हैं उनका ओ टी पी जनरेट नहीं होगा, उनको छोड़कर पोषाहार वितरण किया जाना है। अतः सभी महिला पर्यवेक्षिकाओं एवं सेविकाओं को निर्देशित किया जाए कि टोकन प्रणाली सत्यापन के पश्चात दिनांक पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस से इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक पोषाहार वितरण करना सुनिश्चित किया जाए। अब चलिए मैं आपको दूसरा लेटर दिखाता हूं। आपको यहां पे ध्यान देना है कि पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस से इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक पोषाहार वितरण टोकन प्रणाली के माध्यम से किया जाना है। और दूसरा लेटर मैं आपको दिखा दूं कि ये ये भी लेटर icds विभाग से जारी किया गया था तीन ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं कि इस लेटर का जो विषय दिया गया था कि anganbadi केंद्रों पर तीन से छः वर्ष स्कूल पूर्व शिक्षा प्राप्त कर रहे लाभुकों का टोकन प्रणाली के माध्यम से विलोपित करने के संबंध में।
यहाँ पे साफ साफ लिखा गया कि उपरोक्त विषय एवं प्रासंगिक पत्र के द्वारा राज्य के सभी anganbadi केंद्रों पर तीन से छः वर्ष स्कूल पूर्व शिक्षा प्राप्त कर रहे लाभुकों का टोकन प्रणाली के माध्यम से विलोपित कर दिया गया है। अतः अनुरोध है कि angan labharthi app से तीन से छः वर्ष स्कूल पूर्व शिक्षा प्राप्त कर रहे बच्चों का माह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से टोकन जनरेट नहीं किया जाएगा। यहाँ पे साफ साफ देख सकते हैं कि जो बच्चे हैं उनका टोकन जनरेट नहीं किया जाएगा, यानी अब उनका जो टी एच आर है उसमें कुछ बदलाव किया जाएगा। चलिए मैं आपको एक और लेटर दिखाता हूँ जिसमें कि टी एच आर में कुछ बदलाव के लिए भी लेटर जारी किया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये भी लेटर बिहार सरकार के तरफ से ही जारी किया गया है। इसका डेट यहाँ पे दिया गया है पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस। ये है पोषाहार संबंधित, जैसे कि प्रभारी पदाधिकारी पोषाहार icds निदेशालय की तरफ से ये लेटर जारी किया गया है। इस लेटर में बताया गया है कि टी एच आर में रॉ राशन के बदले E D N F recipe पोषाहार में शामिल करने के संबंध में बैठक। यहाँ पे देख सकते हैं उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि निर्देशानुसार भारत सरकार द्वारा पूरक पोषाहार में पूर्व के समेकित बाल विकास सेवाएं अंतर्गत नियम दो हज़ार सत्रह एवं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम दो हज़ार तेरह को विमुक्त कर नई दिशा निर्देश जारी किया गया है, जिसके आलोक में टी एच आर में रॉ राशन के बदले E D N F ready to eat recipe पोषाहार में शामिल किया जाना है। उपरोक्त के आलोक में निदेश निदेशक महोदय की अध्यक्षता में उनके कार्यालय कक्ष में दिनांक सोलह बारह दो हज़ार इक्कीस को अपराह्न चार बजे बैठक आयोजन की जाएगी। अतः अनुरोध है कि उक्त बैठक में अपने प्रस्तावों के साथ ससमय भाग लेना सुनिश्चित किया जाए। तो देखिए, हमने आपको तीनों लेटर दिखा दिया। जैसे कि दिसंबर माह में आपको जो पोषाहार वितरण करना है वो ओ टी पी के माध्यम से ही करना है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें मेंशन की गई थी, जैसे तीन से छः वर्ष के जो बच्चे हैं उनका ओ टी पी सत्यापन नहीं होगा। साथ ही साथ जो टी एच आर में बदलाव होने जा रहा है उसके संबंध में कुछ बैठक होगी जिसमें कुछ निर्णय लिया जाएगा। तो आप सभी anganbadi बहनों को आज का ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ इस वीडियो को अन्य anganbadi बहनों के साथ शेयर जरूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।